हेलो दोस्तों, The Ultimate India में आपका स्वागत है। मैं हूं Abhishek Sarkar. तो दोस्तों, अभी भारत और चाइना के बीच माहौल अच्छा नहीं चल रहा है। LAC यानी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, जो कि इंडिया चाइना का बॉर्डर है, वहाँ पे Indian Army और चाइनीज़ आर्मी के बीच बहुत ज़्यादा मारपीट हुई, जिसकी वजह से हमारे कुछ जवान शहीद भी हुए और कुछ घायल भी हुए और चाइना की तरफ भी बहुत सारे जवान मारे गए। पर दोस्तों, Indian Army और चाइनीज़ आर्मी के बीच लड़ाई तो हुई, पर बॉर्डर पे कोई फायरिंग नहीं हुई, सिर्फ हाथापाई हुई, मारपीट हुई, जिसमें हमारे जवान भी शहीद हुए, चाइनीज़ आर्मी के जवान भी मारे गए। पर दोस्तों, ऐसा क्यों? सिर्फ इंडिया चाइना के बॉर्डर पे ही फायरिंग क्यों नहीं होती है? सिर्फ हाथापाई होती है सिपाहियों के बीच। जहां हम इंडिया पाकिस्तान का बॉर्डर देखें तो वहां पे आए दिन सीज फायर का उल्लंघन होता है, गोलीबारी होती है, फायरिंग होती है, बम भी गिराए जाते हैं। पर दोस्तों, इंडिया चाइना के बीच ऐसा कुछ क्यों नहीं होता? तो दोस्तों, हम आपको पूरे डिटेल में बताएंगे कि क्यों इंडिया चाइना के बॉर्डर पे फायरिंग नहीं होती है, सिर्फ हाथापाई होती है। ये वीडियो एंड तक देखें, आखिर तक देखें पूरा डिटेल में जानने के लिए। और दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। दोस्तों, इंडिया चाइना का बॉर्डर यानी LAC, line of actual control, जो कि 3500 किलोमीटर में फैला हुआ है इंडिया चीन का बॉर्डर, वहाँ पे कितना भी तनाव का सिचुएशन हो, इंडिया चाइना के बीच कितना भी झगड़ा हो, कितना भी गंभीर सिचुएशन हो, बॉर्डर में कभी भी फायरिंग नहीं होती है। अगर सिपाहियों को आपस में लड़ना होता है तो वो डंडे, हाथापाई और इन सब चीज़ों से लड़ते हैं। और दोस्तों, ये माना जा रहा है और इसके सबूत भी मिले हैं कि चाइनीज़ आर्मी के सिपाही डंडों में नोकीले कील लगा के Indian Army पे उन्होंने अटैक किया था और दोस्तों, लोहे के रॉड से भी उन्होंने अटैक किया था। पर दोस्तों, ऐसा क्यों, फायरिंग क्यों नहीं होती, सिर्फ लाठी, डंडे और हाथापाई से ही क्यों निपटा जाता है? तो दोस्तों, इसका रीज़न है 1993 में इंडियन गवर्नमेंट और चाइनीज़ गवर्नमेंट के बीच एक समझौता। 1993 में उस समय के भारत के प्रधानमंत्री श्री नरसिम्हा राव चाइना के दौरे पे गए थे। तो दोस्तों, वहाँ पे उन्होंने एक समझौता किया था कि इंडिया और चाइना के बॉर्डर पे यानी LAC में गोलीबारी नहीं होगी, कोई फायरिंग नहीं होगी। इंडिया और चाइना के बीच उस समय हुए समझौते का पहला बिंदु, पहला पॉइंट ये था कि कभी भी इंडिया और चाइना के बीच कितना भी तनाव हो, कितना भी झगड़ा हो, कितना भी बड़ा मसला हो, कभी भी सैन्य कार्रवाई नहीं की जाएगी, कभी भी युद्ध नहीं किया जाएगा, हमेशा शांतिपूर्ण तरीके से बात किया जाएगा। ना ही कभी इंडिया चाइना को और चाइना इंडिया को सैन्य कार्रवाई करने की धमकी देगा। दूसरा पॉइंट ये है कि LAC यानी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के इस पार इंडिया की तरफ ना चाइनीज आर्मी आएगी, ना चाइना की तरफ Indian Army जाएगी। और कभी गलती से एक दूसरे की टेरिटरी पे कोई फौज आ भी जाती है तो दूसरी तरफ की फौज उन्हें वार्निंग देगी कि आपने टेरिटरी पार कर ली है, LAC पार कर ली है, तुरंत आप उस तरफ चले जाइए। तो दोस्तों जो आर्मी ने पार किया था वो तुरंत अपने अपनी तरफ चली जाएगी। इंडिया और चाइना के बीच दोस्ती बरकरार रखने के लिए ये फैसला लिया गया था, जो कि तीसरा पॉइंट है कि इंडिया चाइना के बॉर्डर पे कम से कम मिलिट्री रखी जाएगी। चौथा पॉइंट ये है कि अगर बाई चांस कभी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है कि बॉर्डर पे मिलिट्री की संख्या बढ़ाई जानी चाहिए तो दोनों देश एक साथ बैठ के बात करेंगे और रीज़न बताएंगे कि हम क्यों अब बॉर्डर पे मिलिट्री बढ़ा रहे हैं। अगला पॉइंट ये है कि दोनों देशों के जो एयरफोर्स है वो कभी भी LAC के पार नहीं जाएंगे, यानी कि चाइनीज़ एयरफोर्स इंडिया के तरफ नहीं आएंगे और इंडियन एयरफोर्स चाइना की तरफ नहीं जाएंगे। और दोस्तों आखिरी समझौता ये था कि दोनों देशों के बीच बॉर्डर पे फायरिंग नहीं होगी, अगर कोई मसला है तो वो बातचीत से सुलझा लिया जाएगा। दोस्तों इसी समझौते की वजह से अभी तक इंडिया चाइना के बीच फायरिंग नहीं हुई, पर हमको देखना ये होगा कि आगे तक क्या हम ये समझौता बरकरार रख सकते हैं या फिर नहीं। और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। जय हिंद दोस्तों।